क्रिशी दर्शन खेत खले हानों के जहां होते बात उपज और समझ बढ़ाने के करते सबात सापा चार मीले उपचार मीले क्रिशी ते विज्ञान जुडे तो तक्निकों का ग्यान मिले खेतों के कस्वेरों में खर्याले का रंग भरे के साजों के तक्दीरों में खुशाली का संग रहे क्रिशी दर्शन क्रिशी दर्शन जुहार नमस्कार किसान भाईयों कैसे हैं आप आपकी मुस्कान कुछ कह रही है ये कह रही है कि भाई मौसम ने जो दस तक दी है तो आप उससे खुश है क्यूंकि अब आपको खेती बारी का समय हो चला है तो चलिए आगे और बाते करेंगे लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं क्रिशी समाचार जिसमें है आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी बाते है अब समाचार विस्तार से क्रिसी, पसुपालन एवंग सहकारिता विभाग के अंतरगत गव्य विकास निदे साले राथी के अधिनस्त जिला गव्य विकास कारियाले द्वारा राजे के ग्रामीन शेतरों में बीपील वर्ग की महिलाओं को 90 पृतिसत और 10 पृतिसत लाभू कंसदान पर तो उननत नसल के दुधारू गाई के वितरन की योजना करियानवीत की जा रही है इक शुक लावर्थी अपने जिला के जिला गव्य विकास पदादिकारी से संपर्क कर योजना का लाभ ले सकने हैं आरके वीवा योजना के अंतरगत किसान भाईयों के लिए परती भूमी की योजना संचालित की जा रही है जिसके अंतरगत प्रोतसाहन एवंग अनुदान की रासी दे है परती भूमी में खेती करने वाले किसानों को प्रोतसाहन रासी 4,000 रुपे परती हेक्टर दे होगी योजना का लाव लेने के लिए क्रिसक भाई, प्रखंड क्रिसी पदादिकारी या प्रखंड तक्नीकी प्रबंदक गुमला के कारियाले में संपर्क कर आविदन जमा कर सकते हैं किसान भाई, बरसाद के मौसम में किसी भी फसल में रोग या कीट नियंतरन के लिए दबाईयों का छिड़काव करना हो तो दबाईयों के गोल में स्टिकर जरूर मिलाएं इस टिकर ऐसा पदार्त है जो गोल को पत्यों पर अधिक समय तक चिपके रहने में मदद करता है किसान भाई, खरीप मौसम में मदद के अधिकादिक उतपादन के लिए जहारखन में अनुसंसित उन्नत प्रभेद लगाएं ये उन्नत प्रभेद कौन से हैं, आईए इस समंद में जानते हैं विशे सग्य से किसान भाई ये मदद के उप्यूट किसमें जेपीव पैसट है, जेपीव पैतालिस है, ये चारसो चार है, एचार तीनसो चंप्तर है किसान भाई कतारों में बीज की बुआई एवंग खाद डालने के लिए बिरसा बीज नामकरसी यंदर का प्रियोग कर सकते हैं इसकी कारेचमता 50 डिस्मिल प्रति दिन है आज की विशेश जानकारी है फूल गोभी या पत्तागोभी फसल में कीटों के नियंतरन के बारे में किसान भाई फूल गोभी या पत्तागोभी फसल में पत्ती खाने वाले वयस्क लारवा कीड़े लग गये हों तो पौधों से निकाल कर इकठा कर लें और खे일 से दूर ले जा कर नश्ट कर दें और अब एक नजर राज्य के पाँच प्रमुख सहरों के मौसम के मिजाज़ पर आज राजी के 5 प्रमुक नगरों के अधिक्तम और न्यूंतम तापमान कुछ इस प्रकार दर्ज किये गये राची का अधिक्तम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस और नियूंतम 23 डिग्री सेल्सियस जमसेदकूर का अधिक्तम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस और नियूंतम 26 डिग्री सेल्सियस मेदनी नगर का अधिक्तम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस और नियूंतम 24 डिग्री सेल्सियस देवघर का अधिक्तम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस और नियूंतम 26 डिग्री सेल्सियस धनबाद का अधिक्तम तापमान 31 जिग्री सेल्सियस और नियून कम 25 जिग्री सेल्सियस रहा और अब मंडी भाव में आईए नजर डालते हैं अनाजों के भाव पर आज क्रिसी उत्पात बाजार समीती राची में विभिन खाद्यानों के थोग भाव कुछ इस प्रकार दर्ज किये गए चाबल मोटा 1900 रुपे से 200 रुपे चाबल मध्यम 2350 रुपे से 2850 रुपे चाबल उत्तम 3200 रुपे से 6000 रुपे यहू 2000 रुपे से 2600 रुपे क्रिसी समाचार में आज इतना ही अगले दिन अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ ताजातरीन खबरों के साथ तब तक के लिए दीजिए इजाज़त नमस्कार जोहार किसान भायों और बहनों आप भी उन्नत मशीनों और उपकरणों के खरीद पर वित्तिया सहायता का लाब उठाएं अपने आमदनी बढ़ाएं और खुशाली पाएं हो गया मैंने सोच लिया है मैं तुझे कृशी का इंजीनियर ही बनाऊंगा नई मशीने नए उपकरणाय आपके द्वार ले लो इनसे अब खुब खुशी और पैदावार तो चलिए किसान भायों समाचार के बाद आपके अपने कारिक्रम में फिर सस्वागत करती हूँ तो जैसा आपने देखा कि आपके लिए समाचार में थी क्रिसे से जुड़ीवी महत्योपुर्ण बाते मौसम का मिजाज जो रोज बदल रहा है और मंडी का भाव अब बारी है अगले जानकारी की ओर बहुत अच्छी जानकारी है आपको लिए चलेंगे हम अंगड़ा ब्लॉक के मौनगड़ी गाउ जहां कि ये वृत्य चित्र है जिसमें हम जानेंगे कि मौसम पुरवानुमान के आधार पर कैसे क्रिसे सलाह दी जाती है और किसान भाई क्रिशी कर रहे हैं और लाब भी कमा रहे हैं तो चलिए हम और आप चलते हैं मुंगड़ी गाउं और वहाँ ये वृत्य चित्र देखते हैं और जानकारी या बटोर लाते हैं जारकन राज में कृषी के शेत्र में किसानों को कड़ी चुनोतियों से गुजरना पड़ता है। पहारी शेत्र होने के कारण यहां की जमीन पत्रीली है, धलान वाली है, मिट्टी की गहराई कम है, उसकी उरवर्ता और जलधारन शमता कम है। अमलियता और सिचाई में भी काफी कमी है, यहां 10-15 प्रतिशत ही सिचाई की सिविधा उपलब्ध है, हाला कि बारिश यहां पर्याप्त मात्रा में होती है, लेकिन पत्रीली जमीन और धलान की वज़े से यहां का धिकांश पानी बह जाता है। Center for International Projects Trust, CIPT ने बिर्सा क्रिशी विश्वे विध्याले के साथ मिलकर सफल यानि Sustainable Agriculture and Farmers Livelihood परियोजना की शुरुवात जारखन राज्जी के राची जिला के अंगड़ा ब्लॉक में की है। USAID यानि United States Agency for International Development भारत में CIPT के साथ मिलकर Water and Livelihood यानि वील्स पे काम कर रही है। और इसने जारखन में सफल परियोजना के अंतरगत अंगड़ा ब्लॉक के 10 गाउं से 700 किसानों को इस परियोजना से जोड़ा है। USAID, United States Agency for International Development के अंतरगत, कोलंबिया इन्वर्सिटी का एक कोलंबिया Water Center है। वो अपने इंडियन पार्टनर CIPT के साथ मिलकर के भारत में Water, Agriculture और Livelihood यानि वील्स पे काफी कुछ काम कर रही है। CIPT जिसका मुख्याले दिल्ली में है वो पंजाब और गुजरात में इस छेत्र में काफी सरानिय काम कर चुकी है। और उन्हें ये ख्याल आया कि अब भारत का दूसरा हरित करांती पूर्वी छेत्र से आना है। तो पूर्वी छेत्र में जहारखन को सेलेक्ट किया। और जब वो यहां पे काम करने की इच्छा जटाई। तो B.A.U. को जब उन्होंने कांटेक्ट किया M.O.U. से पहले हम लोगों ने ये सोचा कि बड़े-बड़े काम ना करके छोटे काम किये जाएं। बड़ा अलाका नहीं चुन करके छोटे छेत्र चुने जाएं। जहां पे कम से कम हस्थेप, कम से कम इंटर्वेंशन दे करके पूरा फॉलो अप करके कुछ साकारात मंग नतीजे निकाले जाएं। और वो नतीजा ऐसा निकले के अनुकरनी हो और जिसको तूसरे दूसरे चेत्रों में भी विश्तारित किया जा सके। अंगड़ा ब्लॉक में खेती को लेकर कई समस्याएं थी, सिचाई के उत्तम व्यवस्था नहीं थी, किसान सिर्फ धान की खेती पर निर्भर थे, उत्पादम काफी कम था, तो ऐसे में सफल पर योजिना के तहट किसानों को उन्नत खेती में बढ़ावा देने के लिए धा स्पानी के अभहाओ को और वाटर हार्वेस्टिंग के केंद्ड बिंदू रख करके हम लोगोंये काफी सर्वे करने के बाद अंगरा बलॉक को चुना जहां कि काफी ज्यदा चनोतियां हैं और यहां की खेती बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है, तो डिफिकल्टि में काम करन के लिए विकल्प तो बहुत सारे हैं बड़े बड़े चेक डेम बना जा सकते हैं जो के एक चेतर में पानी को रुखा जा सकता है चोटे तालाब हो सकते हैं बड़े तालाब हो सकते हैं कुवा हो सकते हैं और चोटे चोटे डोभा बनाकर खेत का पानी खेत में गाउं का पान तो उसके मद्दे नजर हम लोगों ने ये पाया है कि छोटे-छोटे डोभा ज्यादा उपयोगी साबित हो रहे हैं। अंगड़ा ब्लॉक में जो सबसे बड़ी समस्या थी वो थी सीचाई की। इस समस्या से निपटने के लिए दस गाओं में बीस डोभा का निर्मान किया गया। डोभा में पानी का स्तर कम से कम साथ से आट महिने बरकरार रहे। इसके लिए साइट सेलेक्शन पर विशेष ध्यान दिया गया। खास करके डोभा या कोई भी वाटर हार्विशनिंग इस्ट्रक्चर जब बनाया जाए तो उसका कैच्मेंट एरिया उसका सुरूत का ध्यान जरूर देना चाहिए। साइट सेलेक्शन बहुत ही केर लेके करना चाहिए। अईसा नहीं एक कि 10 दिन बारिश होही हो उसमें कुछ पानी जमा हुए बारिश खतम हो गया तो उसका पानी खतम होगिया। इसलिए डोभा का सेलेक्शन ऐसे जगہ करना चाहिए, जहाँ पे बारिश की पानी तो जमा हुई। साथ साथ आस पास के अलाके से आस पास के जगर से जो रिस्तावा पानी सफ सर्फिस वाटर जो फ्लो करता है जो पानी फाल्स में जाके गिरते हैं वो उस डोबहा में आके जमा हो तो कम से कम साथ आठ महीने तो पानी डोबहा में रहना ही चाहिए तब ही खेती को मदद कर सकत जहारखन में खेती मौसम पर निर्भर करती है मौसम को अपने अनुकूल बनाना अपने वश में नहीं होता तो ऐसे में मौसम के हिसाब से हमें ही ढलना होता है किसान मौसम आधारित खेती कर सकें इसके लिए मौसम की जानकारी होनी अतियावश्यक है इसकी पूरती के लिए CIPT ने अंगड़ा के गाउं में आटमेटिक वेदर स्टेशन के स्थाफना की है जिस से की मौसम के मिजास का पता लगाया जा सके से सतरह से अठारा लाग हेक्टर में सिर्फ धान की खेती होती है जबके धान ही एक ऐसा फसल है जो मौसम से ज्यादा परभाविज़ा होता है जिसको पानी की ज्यादा जुरुत पढ़ती है और सुखार इस्तिती हो तो सबसे पहले धानी मरता लेकिन यहां के किसानों को धान है जो अपना प्रंपनगत तरीके है उससे हटने में उनको काफी रिस्क महसूस होता है और आने वाले दिनों में इन सारे गाओं को हम मौडल विलेज के रूप में डेवलप करना चाहते हैं क्लाइमेट स्मार्ट विलेज बनाना चाहते हैं अभी कुछ गाओं में हमने एक् और गाओं के अस्तर पे हम आने वाले दिनों में मौसम की जानकारी किसानों को दे पाएंगे पुर्वानुमान दे पाएंगे प्रामर्स दे पाएंगे तो हमें आशा है कि आने वाले दिनों में ये छोटा सा प्रियास बड़ा रूप लेगा और किसानों को प्रोसान जब किसान नई तकनीक से जुड़ते हैं तो उन्हें कई तरह की परिशानियों का सामना करना पड़ता है। इन समस्याओं से निबटने के लिए हर गाउं में एक प्रतिनिधी रखा गया है। जिसे किसान अपनी समस्याओं बताते हैं और वो प्रतिनिधी CIPT तथा BAU को उनके समस्याओं से अवगत कराता है। देखिए जब कोई नया इंटरवेंशन आता है तो उसके लिए जरूरी है कि जब नई चीज कोई परजोग किया जाते हैं तो उसमें समस्याओं आना जो है वो निश्चत है। तो उसके लिए बड़ा जरूरी होता है कि आप लोकल पार्टनर्स के साथ काम करो। उससे सवी कारेता बढ़ती है। ओनर्शिप भी बढ़ती है और इसमें जो मुश्किले हैं उनको बड़ी जल्दी से दूर किया जा सकता है। तो CIPT ने बिर्षा क्रिशी विशफ देल्या के साथ प्रफेसर वदूत के साथ कलाबोरेशन किया। तो ये दो पार्टनर यहां पे मिल के काम करते हैं। तो किसान को जब भी कोई मुश्किल आती है तो वहाँ डिरेक्ट कॉंक्टक्ट है बिर्षा क्रिशी विशुफ देल्या का किसानों के साथ। किसानों के हर गाओं में यहां पे हमने निमाइन्दे चिनित किये हुए हैं। वो जो नुमाइदे हैं किसान उनके पास जाता है, उनको अपनी समस्याओं से प्रशित कराता है और वो जो हमारे नुमाइदे हैं वो विर्शा किशी विर्शा दिया लिया और हमारे CIPT आफिस के साथ समपरक्स आते हैं CIPT द्वारा दिये गए उननत बीच, मौसम की जानकारी, प्रसिक्षन तथा बनाए गए डोभा ने अंगड़ा के किसानों की तस्वीर ही बदल दी है इसका प्रतिफल ये हुआ है कि किसानों की फसल का उत्पादन पांच से छे गुना बढ़ गया है जहां वो पहले एक हिक्टर में दस से ग्यारा कुइंटल धान लिया करते थे इस हस्तक शेप के बाद साट कुइंटल प्रति हिक्टर धान ले रहे हैं इतले साल हमने पचीज डिसमिल के लिए किसानों को धान का बीच दिया था है इस बार उसका तीन गुना कर रहे हैं सतर पचीज डिसमिल के लिए किसानों को धान का बीच दे रहे हैं पच्चास पुइंटल धान हम ले लिया है और उसको आने बाले दिनों में दस से पंदर जून के आसपास हम वित्रित करेंगे सिर्फ बित्रित ही नहीं करेंगे उसका पैकेज और प्रैक्टिस ही बताएंगे और धान का किसिम हमने हाइबरिट नहीं लिया है बलके ललाट और नवीन लिया है जो धान के उपई से अगले साल उसी बीच को वो इस्तिमाल कर पाएंगे उन्हें बाजार से बहुत ज़्यादा कीमत में हाइबरिट सीर्फ नहीं पड़ेगा इस तरह से आर्थिक बोज किसानों पे कम पड़ेगा और आने वाले दिनों में जब सबजी की खेती करेंगे तथा उन्हें लक्तेदार सबजी के बीच दिये गए और उसकी उपज इतनी हुई कि हर किसान सबजी बेचकर हफते में हजार रुपे के आमदनी प्राप्त करने लगा है पानी अपरील के अन तक डोबा में था कोई एक मेहना तक तो आदा पानी रहा दूसरे मेहना में थोड़ा कम हुआ अपरील के अन तक एक चौथाई पानी रहा अपरील के बाद पानी खतम हो गया अभी में में भी कुछ-कुछ डोबा में पानी है तो वो फसल इतना बंपर हुआ कि किसान उसकी उपज हफता में दो दिन गाओं के बगल के हाट में बेचने जाते थे और कम से कम 500 रुपईया परती हाट यानि के एक हफता में 1000 रुपईये का उनको अतिरिक ताम नहीं सिर्फ इस इंटर्वेंशन से हुआ जो के इस इंटर्वेंशन के अभाव में गत वर्सों में वो खेत खाली होता था अभी सफल के कई हस्तक्षे बाकी हैं जिने इस वर्ष धरातल पर उतारने की उमीद है जैसे किसानों के लिए मार्केट की वेवस्था करना तथा उतपात को रखने के लिए बांस के कोल्ड स्टोरेज की वेवस्था करना मिलता है तो उसकी पॉकेट में कुछ नहीं पहुचेगा तो इसलिए जरूरी है कि वो उस छेतर में भी काम किया जाए तो आने वाले समय में सफल का यही एक बड़ा उदेश ये भी कि हम एक नया मार्केट डवलप करें और उसमें किसानों की पूरी भागेदारी हो किसान अपनी फसलों को मार्केट तक ले जाए और उसको फिर बेच पाए किसान ग्यान के अभाव में बहुत सारी तकनीक का उपयोग नहीं कर पाते हैं अधा किसान SMS तथा ओफलाइन सुविधा के माध्यम से जानकारी ले सकें इसकी भी व्यवस्था की जा रही है इसमें इरिगेशन करना है सचाई करना है कि नहीं करना उसकी प्रकार जैसे हमने यहां पर एक वेदर स्टेशन यहां पर लगाया है अब तीसरा में काम करने जा रहा है कि किसानों को कई बार जो समस्या आती है कि उसको कीड़े लग जाते हैं, कौन सी खास इस्तेमाल करना चाहिए, कौन सा बीच करना चाहिए, कौन सी वेराइटी करना चाहिए, तो ये कई किताबों में तो है उपलग, बहुत अच्छे माध्य हम से, लेकिन उसके तक पहुंच नहीं पा रहा है, तो हम इसमें टू-वे कम्यूनिकेशन डवलब कर रहे हैं, जिसको डिसिजिन सपोर्ट सिस्टम बोलते हैं, ताकि किसान के पास जितने भी लोग हैं इस गाओं में, कम से कम मुझे लगता आट से दस लोग के पास फोन जरूर होते हैं, तो उसके फोन में वो ओफलाइन सुविधा होगी, उसको अगर कोई जानकारी चाहिए, तो अपने फोन के बटन पे उसको कृषी संबधित पूरी जानकारी मिल सकती है, तो यह नए आने वाले समय की यह हैं अगले जो चार से छे आट मैनों में हम यह काम करने जा रहे हैं। कोई भी योजना तभी सफल होती है जो उसमें महिलाओं की भागिदारी होती है। अता उनकी भागिदारी सुनिश्चित करने के लिए उन्हें हर प्रशिक्षन कारिक्रम में विशेश रूप से आमंत्रित किया जाता है। तथा क्रिशिक्षत्र में काम करने के लिए प्रेडित किया जाता है। आपको जानकर आश्चल होगा कि हमारे ट्राइवल सोसाइटी में आउल्रेडी महिला जो है भर चड़ कर भाग लेती है खेती में। फिर भी हम लोग किसी भी प्रकार का ट्रेनिंग हो या कोई प्रोग्राम हो काजक्रम हो उसमें हम लोग महिला को जरूर अमंत्रित करते हैं। प्योंकि यह अक्सर माना जाता है कि घरों में महिला जो है डिसीजन मेकिंग होती है। मैंने उनका जो decision होता है उनको मानना पड़ता है इसलिए हम लोग तो कोशिज करते हैं कि महिलाओं को भी जो है अभी साथ में लेके चले सफल ने इस तरह से अपने साथ अंगड़ा के किसानों को जोड़ कर काम्याबी दिलाई जो किसान पहले सिर्फ धान की खेती पर निर्भर थे तथा धान की खेती के बाद पलायन कर जाते थे उन्हें अब बाहर जाकर मजदूरी तथा रिक्षा चलाने की जरूरत नहीं पड़ती वे अब खेती से ही इतनी आमदनी कर लेते हैं कि उनका गुजारा आसानी से हो जाता है पहले जो किसान अपने बच्चों को शिक्षा तक नहीं दे पाते थे वे अब उन्हें शिक्षित कर रहे हैं तो है आज कर तो सऺ ऐसी मॉव की तएरज तो इसे हम लोगना जैसे हम लोगा भुराणा जैसे हम लोगा भुर मोगना द्हान कटाय कि वाद हम खुद हम रर्खा चलाने जारहे हैं रिक्षा चलाने के बाद फिर खेती सिजन आ रहा था, मैं जून में फिर घार आते थे, उसके बाद फिर धानुन लगाते थे. जब यहां पर लोग आये, आप लोग को बताए कि नहीं, अब खेती में थोड़ा सा बदलाव कीजिए, डोभा बनाईए, तो आप लोग उसमें क्या सोचें, कि करना चाहिए कि कुछ डर था? उसमें तो हम लोग लग रहाता कि मालिया जी गए थे, विर्शा अगरिकल्चर के माध्यम से साहब भी गए थे, उसके बाद वहां पर हम लोग को बोला गया कि यह चलिया, अच्छा हम लोग को बाहर जाने का जोरत, रिक्षा चलाने का जोरत नहीं पड़ेगा, आप घर मे खेती बारे कीजिए, अच्छा धान, हाइबरीद धान का लगा ही है, तब हमको पहले हमको मिला था धान, हाइबरीट का पाणियर 27 uh 31 साय की तो उसमें हम अच्छा से किया, और उसमें जो हमारा ये tissue зм का मिला था ये धान पाणियर, आप उसमें हम खेती किया, तो जहां हमार इस तरह ये सफल परियोजना अंगड़ा के गाउं को जमाने के अंधिकार से बाहर निकाल रही है इसका प्रकाश आस पास के शित्रों में भी पड़ रहा है इलाके के किसान नई सुबह की और अग्रसर हो रहे हैं वस्तुता सफल नहीं अंगड़ा के किसानों को सफल बना दि दिखाया कि जब किसानों के पास में खेती करने के लिए जो पर्याप्त साधन है वह अगर उपलब्ध हो जाएं तो वह खेती में वह कितिमान भी अस्थापित कर सकते हैं जो औरों के लिए दिगर है आप हमारे पीछे जो यह बोर्ड देख रहे है सफल का यह से बोर्ड न मिलने से खेती में वो नए नए प्रियोग कर सकते हैं और अपने आपको सक्षम कर सकते हैं आत निर्भर कर सकते हैं खेती के माध्यम से यह जो सड़क है यह सिर्फ सड़क नहीं है यह सड़क विकास की सड़क है जो कि इन किसानों के दरवाजों तक जाती है नमाशा करते है कि आज के कारकेंग से जो हमारे किसान वाई हमको देख रहे हैं, वह भी जानेंगे, समझेंगे और इस तरह की यूजनाओं को वह भी अपने गाउं तक लाने का प्रयास करेंगे। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिये, नमस्कार जुहार। अगले जमीन में विभिन खरी फसलों की बुआई का समय अभी उप्यूक्त है। किसान भाई जल्द से जल्द फसलों की बुआई का कारेंगे। जो किसान भाई अभी तक बिचड़ा तयार करने के लिए बीज अस्थली में बीज नहीं डाल पाए हैं, वो बीज अस्थली में तीन चार दिनों के अंतराल पर क्रमसह तीन चार किस्तों में बोएं। तो देखाना किसान भाईयो, इस वृत्यचित्र के माध्यम से कि किसान वहाँ पे कैसे मौसम पुर्वानुमान के आधार पर क्रिशी कर रहे हैं और लाब भी दिनों दिन कमा रहे हैं। तो इसका लाब आप भी कमा सकते हैं तो लाब जरूर लीजिए तो अब बारी आई है जाने की जाने की एक्षा तो नहीं होती है पर क्या करें जाना पड़ेगा जब तक जाएंगे नहीं तब तक आएंगे कैसे। तो इसी के साथ नहीं नहीं रुप चाहिए, पहले पता लिख लिजिए, कारेक्रम की शीदरसन, रिसी प्रकोस्ट, द्वारा केंदर निदेशक, दूर दरसन केंदर, रातुरोर राची, पिन संख्या है, आठ तीन चार, सुन्ने सुन्ने एक, तो आपने पता लिख लिया ना तो अब आपनी जनकारियां, अपने जिग्या साएं, अपने सुझाओ, सब कुछ इस पते पर आप लेख के भेज सकते हैं, हम अपने कारेक्रम में जरूर सामिल करेंगे, और आपके लिए बहतर से बहतर जनकारियां लेकर आएंगे, तो इसी के साथ मेरी दूदरसन की टीम को, अपनी जुम की बेहन को और सभी को विदा दीचिये, नमस्कार चहार